हिमाचल परदेश के New Pension Scheme यानि की NPS करमचारियों ने पुरानी पेंशन बहाली की मांग फिर से उठाई है करमचारियों के कहना है कि New Pension Scheme से करमचारियों का भविश खत्रे में है इसे केवल उन कमपनियों को लाव होगा जिनके यहां करमचारियों के भाग धन को निवेश किया जाता है हिमाचल परदेश के New Pension Scheme यानि NPS करमचारियों ने पुरानी पेंशन बहाली की मांग फिर से उठाई है करमचारियों का कहना है कि New Pension Scheme से करमचारियों का भविश खत्रे में है इसे केवल उन कमपनियों को लाव मिलेगा जिनके यहां करमचारियों के भाग धन का निवेश किया जा रहा है रामपूर में पत्रकार बारता के दोरान NPS करमचारियों महसंग के परदेश मुख्या परवक्ता कुशल शर्मा ने कहा कि बर्ष 2003 के बाद नियमित होने वले सरकारे करमचारियों को पुरानी पेंशन स्कीम से बाहर कर दिया गया है उन्होंने कहा जबकि मुख्या मंतरी ने NPS करमचारियों के पैतनी दी मंडर को पूरुम में आशवसर किया था कि इस बिशिया पर गंबीर्टा से गोर किया जाएगा लेकिन इस बिदान सवाश चातर में मुख्या मंत्री दोरा दिये गे विक्तित्वे से NPS करमचारी हताश हैं, कुशाल सर्मा ने कहा कि NPS करमचारे ने ये भी मांग रखी थी कि केंदर सरकार के करमचारी की दरज़ पर मृत्यों बो दिब्यांकता की स्तिती में दी जाने वाल करने में अस्मर्त है तो फिर मंत्री सांसदों और विदैकों को दी जाने वली पैंशन भी बंद करें उन्होंने कहा अगर सरकार उनकी मांगों पर द्यान नहीं देती है तो आने वाले समय में करमचारी बड़ा अंदोलन करेंगी